हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज के हम अपने इस वीडियो में सीखने वाले हैं LAW OF ADDITION के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा, हमने पिछले वीडियो में स्टार्ट किया था COUNTING PRINCIPLE। क्या स्टार्ट किया था हमने? COUNTING PRINCIPLE की चीज़ों को कैसे काउंट करते हैं और इनका यूज कैसे हम करते हैं PERMUTATION और COMBINATION में। तो जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था LAW OF MULTIPLICATION। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा हो तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ में आपको कार्ड में भी मिल जाएगा। उस लॉ को पहले देखें ताकि आपको चीजें समझ में आए कि LAW OF MULTIPLICATION कैसे अप्लाई करते हैं, क्योंकि जो एडिशन है वो उसके बाद की कहानी है, ठीक है। क्योंकि कहते हैं ना, एक कहानी के बाद दूसरी कहानी स्टार्ट होगी, तो पहले वो कहानी समझो फिर ये कहानी समझो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना ये वीडियो LAW OF ADDITION। ज्यादा लेंदी नहीं होगा, छोटे-छोटे वीडियोस बनाऊंगा ताकि आपको पढ़ने में भी आसानी हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं LAW OF ADDITION। तो LAW OF ADDITION स्टार्ट करने के लिए वही सेम कहानी मैं इस्तेमाल करूंगा। कहानी क्या है कि देखो, कहानी ये है कि अब संडे का दिन है आज, ठीक है। आज संडे है, घर पे आए पापा, बोले कि चलो आज शाम को चलते हैं बाहर खाने के लिए। तो हम लोग खुश हो गए, तो पापा के साथ गए, पापा लेकर गए तुम लोग को एक रेस्टोरेंट में, ठीक है। पापा कहाँ लेकर गए? एक रेस्टोरेंट पे, और वहां पे बोले कि जो तुम्हें खाना है तुम देख लो। तो तुम मेन्यू की तरफ दौड़ कर गए। जैसे ही मेन्यू की तरफ दौड़ कर गए, मेन्यू में देखा तो तुम्हें फोटो दिखी। किसकी फोटो दिखी? एक पिज्जा और एक बर्गर। बर्गर कैसे होता है वो तो बनेगा नहीं मुझसे, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, एक पिज्जा की दिखी और एक बर्गर की दिखी। तो पापा को बोला कि पापा मुझे पिज्जा बर्गर खाना है। तो पापा ने बोला ठीक है खाओ, मुझे कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन उन्होंने क्या बोला कि कोई एक ही परचेस कर सकते हो। क्या बोला कि कोई एक ही ऑर्डर कर सकते हो। चलो परचेस नहीं लिखता हूँ, कोई एक ही ऑर्डर कर सकते हो। इसका मतलब ये हुआ कि पापा ने बोला भाई या तो पिज्जा खा या तो बर्गर। अब ध्यान से समझना, मैंने कहा था ना कि या तो पिज्जा या तो बर्गर, यानी हमारे पास काम करने के कितने तरीके हैं, दो ऑप्शंस हैं। लिखे, हमारे पास कितने ऑप्शंस हैं, दो, लेकिन हमें मिल रहा है सिर्फ एक ही ऑप्शन, या तो ए लो या तो बी लो, मतलब या तो पिज्जा खाओ या तो बर्गर खाओ। अब ध्यान से समझना कि ठीक है कोई बात नहीं, तो हम देख लेते हैं कि क्या खा सकते हैं। तो पापा ने बोला भाई यही ऑप्शन अवेलेबल है, तुम्हें अगर अच्छा लगे तो ले लो जो खाना है। तो बोले ठीक है पापा हम देख लेते हैं क्या है। तो जैसे ही तुम पिज्जा का डिटेल देखना स्टार्ट किए तो पिज्जा में चार ऑप्शन थे, यानी P one, P two and P three and P four, right. इस तरह से पिज्जा में कितने ऑप्शंस अवेलेबल थे, चार ऑप्शंस अवेलेबल थे। उसी तरह से जब तुमने बर्गर की तरफ नजर दौड़ाई तो बर्गर में भी कितने ऑप्शंस थे, B one, B two and B three. इस तरह से टोटल कितने ऑप्शंस हो गए, तीन ऑप्शंस हो गए। अब ध्यान से समझना, इसका मतलब ये हुआ कि पापा ने हमें एग्जैक्टली ये बोला है कि भाई या तो तुम पिज्जा ले लो या तो तुम बर्गर ले लो, ठीक है। अब देखो कंफ्यूजन बहुत होगा यहाँ पे। कंफ्यूजन क्या हो गया कि यहाँ पे टोटल कितने ऑप्शंस अवेलेबल हैं, चार, या यूँ बोल सकता कि यहाँ पे कितने चॉइसेस अवेलेबल हैं, चार चॉइसेस अवेलेबल हैं, और यहाँ पे कितने चॉइसेस अवेलेबल हैं, तीन, लेकिन हम ले सकते हैं कोई एक, ठीक है। जैसे कि अगर मान लो मैंने पिज्जा ऑर्डर किया, ठीक है, मान लो कि इसमें से अगर मैंने एक पिज्जा ऑर्डर कर लिया, मैं यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ, अगर मैंने पिज्जा ऑर्डर कर दिया तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसका मतलब देखो, लेकिन क्या हुआ अगर मैंने पिज्जा ऑर्डर किया, ठीक है, अगर मैंने पिज्जा ऑर्डर किया तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ बर्गर हाथ से गया, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बर्गर गया। बात समझ में आया? यानी कि अगर इन चारों में से किसी एक ऑप्शन की तरफ मैं जाता हूं तो बर्गर मेरे हाथ से चला जाएगा, ठीक है। और वही चीज अगर यहाँ पे कि मैंने अगर बर्गर ऑर्डर किया, ठीक है, अगर मैंने बर्गर ऑर्डर किया तो प्रॉब्लम ये है कि पिज्जा हाथ से गया, ठीक है, क्या होगा, पिज्जा गया, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, एक बार तो पता चल गया कि भाई कि एक लोगे तो दूसरा जाना ही जाना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ध्यान से अगर देखा जाए तो यहाँ पे चार चॉइसेस अवेलेबल हैं और यहाँ पे तीन चॉइसेस अवेलेबल है। इसका मतलब ये हुआ कि टोटल कितने ऑप्शंस अवेलेबल है, फोर प्लस थ्री, यानी कि हमारे पास टोटल सेवन चॉइसेस अवेलेबल है। बात समझ में आया? तो यही है आपका रूल एडिशन का। ये रूल है कि अगर आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं और दोनों में जितने भी चॉइसेस हैं उन सारे चॉइसेस को ऐड कर दो तो वो आपका बन जाता है टोटल ऑप्शन अवेलेबल। बात समझ में आया? यानी हमारे पास कितने चॉइसेस अवेलेबल है, सात चॉइसेस अवेलेबल है। क्लियर है इतना? बात समझ में आया? और इसी लॉ को हम बोलते हैं, इसी लॉ को हम बोलते हैं LAW OF ADDITION। क्या बोलते हैं? LAW OF ADDITION, या तो कभी-कभी बहुत टेक्निकल लैंग्वेज में लिखा रहेगा fundamental principle, fundamental principle of counting of addition. क्या लिखा रहेगा? काउंटिंग ऑफ एडिशन, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि इसका मतलब क्या होता है। एडिशन का मतलब ये होता है जो भी आपके पास ऑप्शंस हैं उन सारे ऑप्शंस को क्या कर दो, ऐड कर दो। सॉरी, आपके पास जो भी चॉइसेस अवेलेबल है उन सारे चॉइसेस को ऐड कर दो। क्लियर है? तो आई होप कि आपको एक कहानी से समझ में आ गया होगा। क्लियर? ओके, तो आपको दो चीजें याद रखनी, LAW OF ADDITION और LAW OF MULTIPLICATION। अच्छा, इसका डेफिनेशन अगर लिखना चाहे तो क्या होगा वो देखो, यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि एज्यूम करो इफ देयर आर, जो मैंने एग्जांपल एक्सप्लेन किया उसी के बेस पे एक डेफिनेशन बन जाएगा। If there are m ways to do one thing and n ways to do another thing, It means it means क्या है यहाँ पे समझो, एंड अब याद रखना है कि क्या भाई प्रॉब्लम क्या है, एंड बोथ, एक minute, can not be done at the same time. ठीक है, बात समस्या क्या है यहाँ पे कि दोनों ही चीजों को हम साथ में नहीं कर सकते हैं, राइट, सेम टाइम, तो पूरा लिखने दो, सेम टाइम। देन सिचुएशन क्या है, then there are m ways to, sorry, m plus n ways. ठीक है, तो इसको थोड़ा मैं अच्छे से लिख देता हूँ, m plus m plus n ways to do, sorry, to choose one of the things, one of the things. अब जो मैंने एग्जांपल दिया उसी को मैं यहाँ पे थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ वापस। देखो क्या लिखा हुआ है, if there are m ways, ठीक है, टू डू वन थिंग। तो ये वन थिंग में हमारा क्या है, पिज्जा है, और एम वेज का मतलब चार ऑप्शन है, ठीक है, चार ऑप्शन है, चार पिज्जा है, ओके। अब यहाँ पे दूसरा एक बात बोला है कि n ways to do another thing, तो अनदर थिंग में क्या है हमारे पास अवेलेबल है, बर्गर, ठीक है, और वेज कितने हैं हमारे पास, तीन। तो क्वेश्चन में बोला है but both can not be done at the same time. क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि पापा ने बोला एक ही चीज चाहिए मिलेगी, या तो पिज्जा मिलेगा या तो बर्गर मिलेगा। Then there are m plus n ways, right, m plus n ways to choose one of the things, right. समझ में आया? इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपके पास क्वेश्चन में ऐसा आता है कि आपके पास एक ही ऑप्शन, मतलब दो चीजें हैं, ऑप्शंस अवेलेबल हैं, दो चॉइसेस अवेलेबल हैं उतनी सारी, लेकिन आपको कोई एक ही मिलेगा, राइट, मतलब आपकी चॉइस को उन लोगों ने लिमिट कर दिया। तो इसका मतलब ये हो गया कि ऐसे सिचुएशन में हमारा जो टोटल वेज होगा वो हो जाएगा एम प्लस एन। याद क्लियर रहेगा इतना? मल्टीप्लीकेशन में क्या हो जाएगा, m into n, okay, sorry m into n, और यहाँ पे हो जाएगा एम प्लस एन, और दोनों का ही मैंने एग्जांपल बहुत अच्छे समझा दिया है, तो आई होप कि आपको ये क्लियर चीजें समझ में आ गई होंगी। अच्छा, एक चीज और याद रखना है, इसका हिंट क्या है, इसका हिंट है और, क्या हिंट है इसका, और, यानी कि या तो ये या तो वो। उसका हिंट क्या था वो मैंने आपको उस वीडियो में बताया है, उसको जरूर देखिए, और अगर कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी डाउट होता है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताएँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम स्टार्ट करते हैं, अब धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे, प्रैक्टिकल स्टार्ट करेंगे। ये था हमारा LAW OF ADDITION और LAW OF MULTIPLICATION का प्रैक्टिकल, और दोनों ही चीजें मैंने आपको समझा दी है। दोनों ही वीडियो को अच्छे से देखना, और कोई डाउट रहे तो फीडबैक जरूर दे सकते हो, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, ऐसा लग रहा हो समझ में आया है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। और जिन लोगों ने ये सारी चीज़ें की हैं उन सबको मेरा बहुत बहुत थैंक यू। जो नहीं करते हैं उन्हें भी थैंक यू, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव हम नहीं कह सकते किसी को, सब चीज़ें अच्छी होती हैं, ओके। तो thank you so much to all of you, और इसी तरह से हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और आगे बढ़ते रहो। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much and have a good day.